तुम्हारे प्यार में समस्या है तुम्हारी शादी सुदा लाइफ में समस्या है तुम्हारे जीवन में शादी के पहले और शादी के बाद जहां भी समस्या है मैं सीधी बात कर रहा हूँ अगर तुमको तुम्हारे जीवन में अगर प्यार चाहिए तो क्या करना होगा अगर तुमको तुम्हारे जीवन में प्यार चाहिए तो आज साम को ये चीच कपड़े में बांध कर रख देना फिर देखना चमतकार वही होगा जो तुम चाहोगे आप देख रहे हैं लाव विद एस्ट्रोलोजी आब का बहुत स्वागत करता हूं लॉफ विद एस्ट्रोलजी में आपके अपने जीवन में प्यार भरा जातायँ झाली में आप Operations Review में आपने स्रेश्ट बनाया जाताय आपस जीवन में हर एक चीज आपके पक्ष्मिय हो और बड़े बन जाओ उस इस पर पूरा ध्यान दिया जाता है लभिद स्टॉल-जी में हर में आपको आप से मिलवाकर आपके जीवन में आपको जिदाया जाता है शादी के पहले शादी के बाद की हर समस्या का जहां सवाद संत्र होता है उसका नाम लभ रिजू-जी के प wedge और शादी के बाद की समस्या का समाधान तो होता ही है जो जोड़ियां आस्मान में बनती है उनका रेपेरिंज सेंटर भी ही है पूरे विश्य में एक माद्र स्थान ये है जहां पर पूरी इमानदारी से पूरी इस पष्टता के साथ पूरे अच्छी तरीके से आपके जीवन को बहतर बनाया जाता है और पूरी इमानदारी से आपके जीवन में प्यार में आ रही समस्याओं का समाधान किया जाता है प्रमाण के साथ बेदोक्त, शास्त्रोक्त और प्रमाणित उपाए के साथ यहां बहुत बड़ी संख्या में फिछले 20 सालों से काम हो रहा है और अभी तक 21 लाख लोग धन्यवाद कर चुके हैं और सक्सेजेट 95% है यह सब कुछ रणतर जारी है इस पर बहुत बड़े लेबल पर काम किया जा रहा है इतनी बड़ी संख्या में लोग कैसे लाभान वि आज हम कह रहे हैं कि आज अपनी शादी में अपने विवा हमें प्यार में लव लाइफ में अगर तुम सफल होना चाहते हो अगर अपने पती को गुलाम बनाना चाहते हो अगर अपने पती को अपने हाथ में रखना चाहते हो अगर आप चाहते हो कि वह परिवार के तब तक वो तुम्हारे रहेंगे अंजी पतिम्यतिम्साथकमंजरानी गताम गतिस्यां मिमनोहरानी साहब तुलशी बाबा कहते हैं वशी करण एक मंत्र है क्या है वशी करण एक मंत्र है तुले बाबा कहुं सा मंत्र है तजिदो बचन कठोर करवा बोलना बंद कर दीजिए मीठा संभाशन कीजिए जब पूरे दिन के बाद कोई आपके पास आता है थकाहारा बहुत सारी चीजों को अपने उपर लेकर सहन कर और जाने कितरी बाते सुनकर आपका नेतिक करतब पे है अत्याधिक प्रेम देना अपने मुखमन डल पर हशी रखना और बेतर करना अच्छा यह सब कुछ करने के बाद भी चीज़े खराब हो रही है तो का करेंगे तो यह सलूशन करें जो आज हम कह रहे हैं जैसे ही आप यह सलूशन करेंगे उसके त थोड़ी कुछ में कुछ पड़ा मिलता है आपको हां ऐसी थोड़ी आपके आखें चमक जाती जब बिल्ली आप रास्ता काटती है बिल्ली कोई मंत्र थोड़ी जानती है बिल्ली कोई तंत्र थोड़ी जानती है तिर क्यों आपकी स्पीड रुख जाती है जब आप सड़क तुम्हें हिच्कियां ऐसी ही थोड़ी आती है तुम्हें ठीके ऐसी ही थोड़ी आती है बगल में कोई छीक दे कोई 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 छीक भर दे और आप रुप जाते रहे और टोक लगा दी उस तो होता होगा इन सब ब्रतम सत्य परम्त्री सत्य हो सच श्यो नी मियतम्च तो सत्य अत्मिकां सत्य वह जो दिख रहा है जो तुम देख पाते हो जो थो सुन पाते वह जो समझ पाते हो सब स्क्ते है और एक दृष्टी से सब मिथ्या है कि वो भगवान और धर्म सत्य है और को सत्य नहीं आज जो सुवेरा है वो कहीं पर रात है अभी जो ताजा है थोड़ी देर बाद बासी हो जाएगा तो बाकी सब भी है सत्य है अगर एक दृष्टी से देखें और दूसरी दृष्टी से देखें तो सब सत्य है बोले तैसे ठीक किया जा सकता है बोले सत्य को पकड़ लीजिए सत्य को कैसे पकड़े धर्म की दृष्टी से ये सब क्यों समझा रहा हूँ कि तुम उपाय कर तप पाओगे जब इन सब बातों पर पालन करोगे उपाय बहुत सरल है उपाय बहुत छोटा है तुम्हें अपने पठी को पाना है तुम्हें अपने परमेश्वर को पाना है तुम्हें अपने रिस्ते को ठीक करना है तुम्हें अपनी सौतन से चुटकारा पाना है तुम्हें घर परिवार वालों उसके जंजट से बचना है तुम्हें हराल में उसे अपना बना लेना है तुम्हें हराल में अपने प्यार को पा लेना है यह सब बाते कब होंगी जब उपाय तो इतना सा है कपड़े में यह सामान बांधा और गार बांध के रख दिया हो गया लेकिन जब तुम बात समझ के करोगे तो जीद जाओगे और बिना समझे करोगे तो कोई फरक नहीं पड़ेगा हमारी गारी में वह साइड मिरर का कुछ तूट गया कि मैंने देखा कारी कर आया दो स्केंड में वह ऐसी हाथ लगा रहा था कि उसको सब पहले से पता है वहीं अनारी विक्ति को सोचना पड़ता है कहां से खुले गाई है और जो जानता है वो फटाक करके हाथ लगा खट से कोल दिया दो मिनट बांध दिया फिर से जानकारी सही हो तो तुम जीत जाते हो इसलिए पहले जानकारी देता हो पायबात में बताता हूं धर्म नदूसर सत्य समाना आगम नीगम पुरान बखाना सब जगे यही लिखा है दुनिया के किसी भी गरंथ में देख लीजिए प्यार के इलावा अच्छा कुछ और दिखता है दुनिया की जितनी भी फिल्में है उसमें से 90% में लव स्टोरी है जितने भी सौंग बनते हैं गाने बनते हैं भाई क्या कहने जा रहा हूं विस्त की जितनी भी कथाएं सब प्रेम कथा है राधा और किष्ण की कथा सीता और राम की कथा किसी ने भी अरेंज मेरीज करी या यह सब लब मेरीज वाले लोग थें सीता राम को प्यार हुआ राधा खृष्ण को प्यार हुआ रुकमणी खृष्ण को प्यार हुआ फिर विवा हुआ यहां तक की की माता पार्वती को भी बगमान शिवसे प्यार हुआ उन्हों तो यहां तक कह दिया था मैं तो कुमारी रहना चाहती हूँ अगर संभू नहीं मिले तो जनम कोटी बोले कब तक ऐसा कर सकती हो ध्यान से समझने जब लोग पूछते हो कब मेरा काम होगा उसका जबाब दे रहा हूँ माता परवती से किसी ने पूछा तो क्या बोली पता है जनम कोटी तक रगड हमारी बरहू संभूनत रहू कुमारी बोले मुझे कितने भी जनम लेने पड़ जाएं मुझे तो शंभू ही चाहिए दूसरा कोई नहीं चाहिए इतनी ड़स्तता की जनत होती है प्यार में है तुम में अच्छा इसका जबाब मैं देता हूँ मतम्री तब सुन रहे हो वह न तब तक चली नहीं गहीं होते है और यार सबस्ची नियारा क्या बता रहे हैं तुम्हें समझ आ नहां है इसलिए तो मुधर हो यह प्रस यह चैनल कि सबकर लिए नहीं है यह समपर्दؑए है अलग परेम समपर्दाए है इसमों वहीं लोग थो इसी दुख से पेणित करुं और सचे प्रेमियों के लिए नहीं थो तुम लाइक करते हो फरक नहीं लीकित ब्सक्राइब करते हो फुरक नहीं बढ़ता है तुम सब्सकाइब करते हो 55 जूँज आपके मैं उधर ज्यादा कोशिश्ट कर रहा तुम लाइक करो घंद्यबात कुई बात लिस लूं लॉद कि लिगत नहीं तुम सबस्काइब करो यह पर बात डिसलैक कर पार बात बहुत सारी को सकता है किया एसा बादना है कपड़े में जिससे सब ठीक होसकता है प्रणाप गुरुजि आज मैं आपको धन्यवात करने के लिए कॉल किया है गुरुजि आज मैं बहुत खुशू गुरुजि आपके आशिरवद से मेरे जिवन में कुशिया आ रही है गुरुजि आप आप मीं तो है आपने ही तो हमें इतने बड़े संक्ट से बचाया है की पूर्टी करें जो तुम पाना चाहते हो डिफिनिटली तुम मिल जाए ऐसी इक्षा रखता हूं सब तुमने किया है उसी का फल मिला है तुम्हें मेरा आशिरबाद मेरी मेरा सबरपड मेरे तपस्यासब तुम्हें मिल रही है लेकिन तुमने विश्वास किया तब नहीं जैपुर आ रहा है जैपुर में हज्जारों लाठों लो जिनके भी जीवन में रिस्तों में संबंधों में या परिवार ने किसी भीप्रकार का वोई की संकत है किसी भीप्रकार की बिश्कत है वो सिर्फ और सिर्फ तीन दिनों में ठीक हो जाएंगे लाजस्थान की पावंध है जैपुर में बावाशिप की महम है और दिप दरवार शक्तियों का आहवान मुरा है आई और विलियम उससे जैपुर में तीन दिन के लिए सब्टाइस, अठाइस, अठाइस, उनक्तिस, ओम पर करें नंबर है डबल लाइन 36601255 सिधा उपाई की बात करता हूँ आपको काला कपड़ा लेना है काले कपड़े में अपने मुख में रख करके थोड़ी सी सौप सूखी सूखी निकाल करके उसमें रखना है और साथ लॉंग, चार इलाईजी और ग्यारह काली मिष्ट के टुकड़े उसमें डाल करके बांधने के बाद, पहले दिन, अपने पैताने यानि पैरों की तरफ ग़द्दे के नीचे रखिए करें फिर अपने दाही तरफ घड्दे के नीचे रखें एसा करम क्रãμ ermुधन दिन से ले के दाइध दिन तक का किया जा सकता है एक पूरा करकर देनको आपके जीवन में वो परिवर्टन आब जो कभी नहीं आया और क्रम फिल्कुल वैसे रखने कि कोशिश करियेगा जैसे नीचे से उपर क्यों उराते हैं न ऐसे तो आप बहुत सद्धा विश्वास के साथ करेंगे तो आप सफल होंगे इसमें बहुत पावर है, बहुत शक्ती है, बहुत अनर्जी है, इसलिए इसे किलित किया गया है, गुरुमंतर से अक्षादित किया गया है आपको आदेस लेनी क्या वशक्ता होगी बहुत धन्यबाद, बहुत खुश हो जाए शन होईए, अपना बहुत ख्याल रखे मैं हूँ तुम्हारे साथ हर हाल में, हर परिस्तथी में, हर इस्तथी में तुम्हारे साथ हूँ, तुम बस मुश्कुराओ परिस्तथी में, हर आदेगर्दे में, बढ़ाम करके पानी प्योरम न ध्यान रखो पीविस लाई मर्द बताना, पैसो का आदान बतान नहीं करना निगेटिव होना मना है, और हाँ तुम अपना ध्यान रखने की कोशिश करो, मैं तुम्हारा भी ध्यान रख रहा हो, थन्यबास समझने के लिए ओम नवर्श्रिवाई प्रकल्पों में सबसे महत पूर्ण है अध्यात्मिक शिव नगरी की इस्थापना जहां मिलेगा समपूर कश्टों का समादान एवं बावाशिव की महमा कथा और दिवशक्तियों का आवान जिससे आपको मिलेगा अपनी समस्याओं का समादान अपनी आखों के सामने एवं गौ सेवा व्रद्दा आश्रम शिशुवाल विकास अन्न छेत्र भोजन वित्रन गरीब कन्याओं का विवा निर्धनों को रोजगार की विवस्ता के साथ-साथ होस्पिटर योग गिछेत्र आयरवेद धाम ध्यान भवन, ससंग भवन सेवाधा विश्रामाले वेद विद्याले एवं संग्राले अनुसंथान भवन रिसर्च सेंटर ग्रंधाले और नचेत्र का 27 नचेत्रों के विरक्ष भव प्रेमेश्वर महादेव की प्रत्मा शिप परवार मंदर का भी छित्र में इस्तित है यहां सद्गुरु देव की किरपा से हाजारों लोगों को भगवान शिप की भक्ती से जोडने के साथ-साथ सत्मार्क पर चलना भी सिखाया जाता है यहां वेद, वेदांग, पुराण, सास्त्र, जोतिश, आयरवेद इत्यादिपत रिसर्च के साथ साथ शिक्षा का भी प्रबंध है यहां रहने का अर्भो वैसा ही है जैसे शिप भक्त रहना चाहते है इस महायक परम पुनीत पुर्ण कारी कार में आप इन प्रकल्पों से जोडने के लिए आप श्री की आहूती दान के लिए समपर करें नमबर है डबल लाइन 36601255 अधिक जानकारी के लिए 8447832114 कि उन्हें पुर्ण के लिए जाइन पुर्ण को सकते हैं